मैं स्लामुदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स मुम्रा के बांबे कालोनी स्थिस अंतोस नगर तिरिप्ती अपार्टमेंट में रहने वाले रीना मुहम्मद खान और उनके पती अजहारुदीन खान ये दोनों आखों से देख नहीं सकते हैं मगर अपने बेटे अब्दुलकादिर को लेकर में कमपनी के पास रहने वाले हिवजिर अली और चील वाले बाबा पर आरोप लगाया है कि उनके बेटे अब्दुलकादिर को चील वाले बाबा तीन साल से अपने घर में रखे थे और उन्हें अपने माता पिता यानी रीना और अजहर के पास नहीं जाने देते थे वहीं रिना का कहना है कि हिवजिर अली ने कई वार उन्हें डराया धमकाया भी है मगर हिवजिर अली यानि चील वाले बाबा ने रिना खान दौरा लगाए गए आरूपों को गलत बताया है उन्हें कहा है कि अब्दुलकादिर मेरे पास नहीं रहता था हलाकि ये जरूर कहा कि करीब 3 साल पहले उसे खाना अपने घर पर जरूर खिलाया था मगर वहीं अब्दुलकादिर को वापस पाने के लिए ये दोनों माता पिता 3 साल से मुम्बरा पुलिस टेशन कई बार आये और इस दवरान पुलिस ने कादिर को एक बार इन्हें सौंप भी दिया मगर कादिर इनके पास रहा नहीं वो फरार हो गया अब्दुलकादिर खुद अपने माता पिता रीना खान अजहरुदिन खान के पास नहीं जाना चाहता है मगर कल फिर पुलिस के पास रीना और अजहर अपने बेटे कादिर को पाने के लिए मुम्रा पुलिस स्टेशन में हिवजिर अली के खिलाफ शिकायत लेकर पहुंचे जिसके बाद अब्दुलकादिर को पुलिस स्टेशन बुलाया गया और पुलिस उसे बाल सुधार ग्रह भेचने का फैस्दा लिया है ऐसा रीना और अजहर ने बताया है अब्दुलकादिर के माता पिता चील वाले बाबा पर आरोप लगा रहे हैं कि उनके बेटे को अपने घर में रखे थे वहीं बाबा ने बताया है कि गलत आरोप है वहीं बाबा से ही पता चला कि अब्दुलकादिर कहीं और दूसरे जगहां पोश्टर बनाने का काम करता था मगर अब अब्दुलकादिर को उनके माता पिता घर नहीं ले जाने के वज़ाए पुलिस से तरखास की है कि उन्हें ब परोपु पोग गलत बताया है आप गताल मेरी साल से नहीं और किसके पास रह रहा था लियार पांस या नहींगा तो आपका बेटा फूप लोगों saa पुलिस वाला साब बोल रहा था कि हम इसके लिए कोई कानूनी कारवाई नहीं कर सकते इसको भूशा हैं कर बक्मेशित करें का बात पुल जाने को तब और बच्याने को अब लेके जाएंगे- बोली कि नहीं मुझे घर नहीं लेके जाना है मुझे उसको रिमान होम में डालना है तो आपको घर लेकर आना चाहिए था तो आप फिर क्यों जो है इसको चिल्लर रूम में क्यों डालना चाहा है मैं इस लिए डालने चाहां कि मैंने इससे पहले भी उसको मैंने घर लेके आया था वार्वाबने लटके ले लेकर घर उते रहता था और बोलता है क्या हम्ने तो बुलाया नहीं है और पोलीस वाला सावा बोलता है अभी भी पोलीस वाले बोला कि हम कुछ करने ही सकते हैं तो तीन साल पहले से आपका बच्चा बाबा के पास रह रहा था तो फिर आप लोगों के पास आना चाह रहा है और नहीं चाह रहा है पहले तो आने चाह रहा नहीं था लेकिन आभी फिला लो बोला हां तुम लोग अगर घर पे ले जाते हो तो मैं घर पे आने को तैयार हूं लेकिन मैं नहीं चाहती हूँ कि वो घर पे आके फिर से मुझे ये परेशानी में डालके वो निकल के जाए और मैं कहां ढूनू उसको इसलिए मैं लाने नहीं चाहां मैंने उसको चिल्ला रूम में डाल दी कि आखिर पाकिर के बच्चे होएगा तो खाना मांग रहा है हम खिला दे भई हम तो सब को खिलाते है कोई मांगता है काना खिला देते हैं पानी मांगता है पानी पिला देते हैं और हमको उसको मालूम नहीं है कौन बच्चा है कौन नहीं उसके माबाप का कहना है कि जो है करी एक भुदे दुड़ार बच्ची आए ताम कहां से का उसो अनिए उसको रखेंगे गुदेर का करें के तू बटागे मेरे पास नहीं था है। हैं मेरे पास नहीं था इसके इलावा बागी और उसने किसी है वो तीन नून साल हो रहा है तब की बात है वो अभी वो पिर अब जवान हो गया अब अपने हाथ पाहर का खुद हो गया अब जहां रहीता है वो जाने बच्चा हम लोग का जाने हम मलंग आदमी हमारे जो भी आ चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकोन दबाना न भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें